कोई और ना कर सकता उसको मैं कर देता, तो उसको मैं कर देता, इसको लिख लो we did work that, या that equal to we did work that no one done before, but करता रहता तो इसलिए आपको चला देता।
हो गया।
ओके क्लियर? चलो बाकी कल मिलते हैं, कल हम थोड़े से हम लोग इसकी प्रैक्टिस करेंगे।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं निखिल गुप्ता स्वागत करता हूं आप सभी का इस वीडियो में, जिसमें हम लोग नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स का। वो है सारणिक। सारणिक को इंग्लिश में बोलते हैं डिटर्मिनेंट। और ये चैप्टर शुरू करने का रीजन ये था क्योंकि जो अपन ने तीसरी प्रश्नावली पढ़ी थी मैट्रिक्स, उससे कनेक्टेड है ये। तो थर्ड के साथ फोर्थ पढ़ना बेहद जरूरी है, इसलिए थर्ड के बाद फोर्थ अपन ने स्टार्ट किया है। फोर्थ के बाद हम लोग सेकंड चैप्टर पे आएंगे क्योंकि वो अपन ने बीच में छोड़ दिया था, वो फोर्थ के बाद करेंगे अपन, है ना। तो फिलहाल फोर्थ करना है अपने को, सेकंड नहीं करना है। पहले तो ये आप समझ लो बात को, और फिर अपन शुरू करते हैं। एक बार देख लेते हैं कौन कौन आ गया है। काफी इंटरेस्टिंग चैप्टर है, मैट्रिक्स से काफी लिंक है, काफी सारी चीजें आपको कंपेयर करते हुए पढ़नी पड़ेगी, वहां से लिंक करते हुए पढ़नी पड़ेगी। बल्कि कहना चाहिए कि सारणिक मैट्रिक्स का ही कोई छोटा भाई मान लो यार इसको, मैट्रिक्स से ही जन्मा है ये छोटा भाई। क्या मतलब मैट्रिक्स को आप कह लो कि इसका, इसके पिताजी हैं मैट्रिक्स, तो उसी से जन्म हुआ है इसका, तो अलग से ये कह सकते हो आप। तो इसलिए मैट्रिक्स पढ़ना ज़रूरी है एक तो, दूसरा मैट्रिक्स के बाद यही पढ़ना बहुत ज़रूरी है अगले चैप्टर के तौर पर, ठीक है। प्रदीप मिश्रा, कामिनी, रवि, प्रशांत, मोहम्मद नाजिर, अतुल, नीलम, nikhil sir का स्टूडेंट हर्ष, मस्तराम मीणा, सुप्रिया, आकाश, समृद्धि, मुन्ना कुमार, अंश-, अंशिका, प्रदीप और लक्ष्मी, बबली, मनीष, विशाल, लकी, आलोक, राहुल गौतम, सोनम और हेमंत, हेमंत के बाद है ऋतिक, ऋतिक के बाद बाबुल, हिमांशु और काफ़ी बच्चे आए हैं, मुन्ना कुमार, विजय, दुर्गेश, हेमंत, अंजलि, सुमंत, संजीव अलवर से, क्या बात है, ऋषु, गुलशन, रणधीर, मुस्की, विनय, सेजल, आशीष सेन, विवेक राजपूत। चलिए आलोक, प्रिंस, अनिल, शुरू करें बच्चों। अभिषेक, प्राची, कौशिक, हर्षित, बिहारी बाबूजी, नाम क्या है आपका?
कनिश सिंह, तरुण। चलिए जी शुरू करते हैं बच्चों। नया चैप्टर है, थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे। कुछ कुछ बच्चों के एग्जाम्स चल रहे हैं, जिनके एग्जाम्स चल रहे हैं वो इलेवेंथ पे ध्यान दें। जब एग्जाम्स आप लोगों के खत्म हो जाएं तो एकदम थोड़ी सी मेहनत करके पुराना जो भी आपका छूट रहा है वो कवर कर लेना। मैं एक बार फिर से पढ़ा दूंगा इस चैप्टर को, कोई बहुत ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। फिलहाल हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। जो भी बच्चे नए हैं वो लोग जरूर से Learn and Share का जो TELEGRAM Channel है उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पर सारी क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। और भी कुछ नया नया वीडियो अगर आएगा तो उसके भी नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ताकि कुछ मिस ना हो। कभी-कभी यूट्यूब से आपको मिस हो जाता है तो यहाँ पर देख लेंगे आप कि कौन-कौन से वीडियोज़ आज आने वाले हैं, सारे यहाँ पर आ जाते हैं। इसके बाद ये दो कॉन्टैक्ट नंबर्स आप Learn and Share के नाम पे सेव कर सकते हैं। कुछ भी दिक्कत परेशानी आए आपको इनमें से किसी से रिलेटेड, टेलीग्राम से जुड़ने से रिलेटेड, एप्लीकेशन से रिलेटेड, फेसबुक इंस्टाग्राम से रिलेटेड, सबसे रिलेटेड कोई भी दिक्कत आए तो इन नंबर पे कॉल कर सकते हो। फेसबुक इंस्टाग्राम चलाते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑफिशियल लिंक दिए हुए हैं Learn and Share के, वहाँ के वो भी आप, अ, फॉलो कर सकते हो। वहाँ पर भी Learn and Share की APPLICATION अगर आप लोगों ने डाउनलोड नहीं करी है तो वो तो डाउनलोड करना ही है आप लोगों को। Learn and Share की APPLICATION इसलिए डाउनलोड करनी है क्योंकि हर संडे को आपका एक तो फ्री टेस्ट होता है, कुछ और करो ना करो कम से कम टेस्ट जरूर दो, हम ये चाहते हैं आप लोगों से। तो टेस्ट आप दे सकते हो, फ्री टेस्ट है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है उसमें, है ना। दूसरी बात, उसके अलावा जो बात है जो और भी खास है, अगर आप एक्चुअली अच्छी तैयारी करना चाह रहे हो तो यहां पर ट्वेल्थ क्लास का बैच लॉन्च हो चुका है। ट्वेल्थ क्लास का बैच लॉन्च हो चुका है, उसमें physics, chemistry, mathematics, biology, English ये सब्जेक्ट्स पढ़ाई जाएंगी। और इस बैच में बहुत सारी फैसिलिटीज़ हैं आप लोगों के लिए। डेफिनेटली बहुत सारे बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं। यहाँ पर आप लोगों को होमवर्क भी मिल रहा है। होमवर्क मतलब डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस, होमवर्क माने डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस, और उनके वीडियो सॉल्यूशंस भी मिल रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है ताकि आपकी प्रैक्टिस ना रुके, केवल बुक पे डिपेंडेंट ना हो। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि हम कौन सी बुक लें, हम कौन सी बुक लें, एक्स्ट्रा कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें। कुछ लेने की जरूरत नहीं है। आपके होमवर्क में इतने क्वेश्चंस डालने वाले हैं कि आप थक जाओगे करते करते, लेकिन क्वेश्चंस खत्म नहीं होंगे और सारी वैरायटी कवर हो जाएगी। जेई एनडीए तक के कवर हो जाएंगे इसमें। जो बच्चे एनडीए का एग्जाम देना चाह रहे हैं ना, बैच ज्वाइन कर लो, मेरी गारंटी है एनडीए के सारे क्वेश्चंस मैं प्रीवियस ईयर्स के तुम्हारे को वैसे ही करवा दूंगा चैप्टर वाइज ही। हालांकि वो एक अलग बात है कि उसके लिए इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का ही बैच ज्वाइन करना पड़ेगा फिर आपको, क्योंकि एनडीए और जेई वगैरह में इलेवेंथ ट्वेल्थ दोनों का सिलेबस आता है, दोनों में ये प्रोसेस चलेगा। लेकिन एटलीस्ट आपको ज्वाइन करना चाहिए। बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी हैं, आपके डाउट सॉल्व करने के लिए डाउट सॉल्विंग ग्रुप्स भी हैं, नोट्स वगैरह है, वो तो एक अलग बात है। आपकी लाइव क्लासेस एप्लीकेशन पर भी चलेंगी अप्रैल से, मैं बता रहा हूं अभी से ही आप लोगों को, अप्रैल से एप्लीकेशन पे आप लोगों की लाइव क्लासेस चलने वाली हैं, तो अभी से ज्वाइन कर लो, बेनिफिट में रहोगे। ये दो कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं, आप लोग कॉल कर सकते हैं बैच में ज्वाइन करने के लिए। अब हम लोग मुद्दे की बात स्टार्ट कर रहे हैं। फाइनली सारणिक होता क्या है? बहुत सारे लोगों को यह डाउट रहता है कि सारणिक होता क्या है। डाउट रहता है, इसका रीजन एक ये भी कह सकते हो आप कि ढंग से कहीं समझ नहीं आ रहा होता होता क्या है सारणिक, कुछ समझ ही नहीं आ रहा क्या चीज है। मतलब वैल्यू कैसे निकालते हैं सारणिक की, या पूरा चौथी प्रश्नावली आप पढ़ लोगे लेकिन एग्जैक्ट फील नहीं आएगा कि सारणिक है क्या चीज, है ना। मुद्दा ये है, देखो <laughs> मोटा मोटा सही बताऊं तो आपको पूरा चैप्टर समझ में आ जाएगा, क्वेश्चन सारे कर लोगे आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है, सारे क्वेश्चन हो जाएंगे आपसे, क्योंकि क्वेश्चन ईजी है, फिक्स पैटर्न के क्वेश्चन हैं, फॉर्मेट आपको ध्यान रह गया, क्वेश्चन सारे सॉल्व हो जाएंगे। इस तरह के क्वेश्चन हैं, मतलब आपने दो चार क्वेश्चन किए, सारी प्रश्नावली के क्वेश्चन हो जाएंगे। ईजी क्वेश्चन है, मोटी मोटी ये कहना चाहता हूं मैं। और स्कोरिंग चैप्टर है, आराम से स्कोर कर सकते हो आप लोग। लेकिन जो मुद्दे की बात है ना, मुद्दे की बात यह है कि मैट्रिक्स का अगर आपने पहला एक्सरसाइज, पहला वीडियो मैट्रिक्स में जो मैंने पढ़ाया था, वो अगर आपने देखा होगा तो आपको मैट्रिक्स फील हुई होगी कि एक टेबल है और कुछ नहीं है, टेबल के रूप में जमा रखी है चीज़ों को, ये और कुछ नहीं है, और किस तरह से जमा रखी है वो सारी मैंने उसमें बताई थी। अब मुद्दे की बात यह है कि सारणिक क्या चीज़ है, ये आपको फील हो पहले तो। क्वेश्चन सॉल्व करना इतनी बड़ी बात नहीं है, आपको जब सारणिक फील हो जाएगा ना तो उससे बहुत नई चीज़ें के द्वार खुल जाते हैं, आपकी दिमाग मतलब खुलता है उस चीज़ से। तो यहाँ तक सोचा करो आप कि ये चीज़ है क्या चीज़, कहाँ से आई ये चीज़, ये थोड़ा सा आप लोगों को सोचना चाहिए इस तरह से जब भी कोई चीज़ पढ़ रहे हो तो। तो फिलहाल मैं यहाँ पर लिखता हूँ, टॉपिक डालता हूँ सारणिक, इंग्लिश में बोलते हैं इसको डिटर्मिनेंट, है ना। और ये हम लोग अभी शुरू करने जा रहे हैं। होता क्या है, दो अलग-अलग चीजों से मैं आपको बताऊंगा ये कि क्या चीज है। अ, अपनी बुक में भी दिया हुआ है, हालांकि ऐसा नहीं है कि बुक में नहीं दे रखा है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है ये चीज। <clears throat> दो बातें मेन है इसके रेस्पेक्ट में जो पता होनी चाहिए आपको। एक तो ये कि सारणिक केवल वर्ग आव्यूह का निकाला जा सकता है, केवल वर्ग आव्यूह का सारणिक निकाला जाता है, केवल वर्ग आव्यूह का सारणिक संभव है, ठीक है, और कोई भी आव्यूह है उससे मतलब नहीं है। वर्ग आव्यूह किसको बोलते हैं, अगर आपने मैट्रिक्स वाला चैप्टर ढंग से पढ़ा है तो, जिसमें कॉलम और रोज का नंबर इक्वल होता है, मतलब टू बाई टू का, थ्री बाई थ्री का, वन बाई वन का, फोर बाई फोर का जो मैट्रिक्स होगा उसी का डिटर्मिनेंट निकाला जा सकता है, हर किसी का नहीं निकाला जा सकता, ठीक है। दूसरी बात ये कि लिखते कैसे हैं डिटर्मिनेंट को, कैसे लिखा जाता है उस चीज को। जैसे मान लो एक मैट्रिक्स है ए, वो है टू थ्री माइनस फोर फाइव, ये एक मैट्रिक्स है टू बाई टू की, वर्ग आव्यूह है, साफ साफ दिख रहा है अपने को, टू बाई टू की मैट्रिक्स है। तो इसको, इसके सारणिक को कैसे लिखा जाएंगे या क्या कैसे लिखते हैं इसके सारणिक को, सारणिक को लिखते हैं यूं, मॉड, मतलब पढ़ने में मॉड पढ़ा, पढ़ सकते हो आप, मतलब दिखने में ऐसा लगता है कि ये मॉड्यूलस है, मॉड है, मापांक फलन है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये मापांक नहीं है, ये सारणिक है, दोनों को दर्शाने का तरीका सेम है। तो ये सारणिक ए या डिटर्मिनेंट ऑफ ए, इसको ऐसे भी लिखते हैं, या फिर इसको क्या लिख सकते हो आप, डीईटी। डिटर्मिनेंट से डीईटी लिया है अपन ने, केवल शुरू के तीन लेटर लिए हैं। DET of A, determinant of A क्या होता है वो, या तो केवल यूँ लगा दो या डिटर्मिनेंट ऑफ ए ऐसे लिख दो। ये इसको लिखा ऐसे जाता है, होता क्या है, इसकी वैल्यू क्या आती है वो तो अपन आगे डिस्कस करेंगे। लिखते कैसे हैं इस चीज को, टू थ्री मैट्रिक्स से कंपेयर करते हुए बता रहा हूं मैं ना, फोर और ये फाइव। ये मैट्रिक्स में तो क्या है, ये वाला ब्रैकेट लगा था यू, यहां पर सिर्फ डंडे लगा देंगे तो और कुछ नहीं करना। जैसे मापांक फलन के लिए डंडे लगाते हैं ना अपन, वैसे यहां डंडे लगा देने हैं। इन डंडों का मतलब है सारणिक, इस ब्रैकेट का मतलब है मैट्रिक्स। बस ऐसे देख के ऐसे समझ में आता है कि मैट्रिक्स है कि सारणिक है। ये डंडे हैं तो सारणिक है, ये ब्रैकेट है तो मैट्रिक्स है। ये देख के ऐसे समझ में आएगा। और लिखने में मैट्रिक्स को नॉर्मल नाम से लिख देते हैं कैपिटल लेटर से। सारणिक के लिए डीईटी लगा दो, डिटर्मिनेंट ऑफ ए ऐसे पढ़ा जाता है इसको, डिटर्मिनेंट ऑफ ए। इसको भी पढ़ेंगे डिटर्मिनेंट ऑफ ए ही, बाकी लिखने का तरीका बस ये है। क्लियर है यहां तक? ये एक बात कि लिखेंगे कैसे, होगा वर्ग आव्यूह का, वर्ग आव्यूह दो बाई दो का भी हो सकता है, तीन बाई तीन का भी हो सकता है, चार बाई चार का भी हो सकता है। अपने सिलेबस में, अपनी बुक में, एनसीईआरटी में तीन बाई तीन तक दिए हुए हैं, तो उतना ही अपन पढ़ेंगे फिलहाल तो, है ना। आपके होमवर्क में या अलग से जो एप्लीकेशन पे आएंगे वीडियोस, उसमें आपके चार बाई चार के भी मिलेंगे आपको, उसमें वहां एक्स्ट्रा पढ़ाया जाएगा आपको। लेकिन यहां पर यूट्यूब पे आपको केवल जो मैं क्लासेस दूंगा उसमें दो बाई दो, तीन बाई तीन तक ही दूंगा मैक्सिमम, जो अपनी बुक में है। बुक से एक्स्ट्रा एनडीए वगैरह में यूज आते हैं वो अपन अलग से पढ़ लेंगे एप्लीकेशन पे, लाइव क्लासेस में या एक्स्ट्रा वीडियोस कवर करके, ठीक है। तो फिलहाल आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम समझते हैं कि सारणिक होता क्या है। चलो ये तो लिख दिया अपन ने, इसकी जरूरत क्या थी और ये होता क्या है, है ना। इसकी वैल्यू भी मैं बता ही देता हूं साथ के साथ, फिर उस वैल्यू पे चर्चा करेंगे कि वो वैल्यू इतनी इंटरेस्टिंग क्यों है या वो ही क्यों बोला सारणिक, है ना। इसका सारणिक का मान क्या आता है, टू बाई टू का बता रहा हूं फिलहाल मैं, वन बाई वन का भी बता दूंगा मैं। टू बाई टू सबसे इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये आप अच्छे से रिलेट कर पाओगे, जल्दी समझ पाओगे, इसलिए मैं टू बाई टू से समझा रहा हूं आपको सारा का सारा। इसका सारणिक का मान आता है या इसकी वैल्यू आती है ये, इन दोनों को आपस में गुणा कर दो, पांच दूना दस माइनस इन दोनों को आपस में गुणा कर दो, तीन चौकू बारह, क्या आंसर आएगा, ये आएगा दस प्लस बारह बाईस, ट्वेंटी टू। तो इसका सारणिक का मान आया बाईस। तो सारणिक क्या चीज है? सारणिक किसी भी वर्ग आव्यूह से संबंधित एक संख्या है। सारणिक क्या है?
किसी भी वर्ग आव्यूह से संबंधित एक अद्वितीय संख्या है। किसी वर्ग आव्यूह के लिए एक अद्वितीय संख्या है सारणिक, और कुछ नहीं है। ठीक है, तो सारणिक क्या है? हर वर्ग आव्यूह के लिए, कोई भी वर्ग आव्यूह ले लो, टू बाई टू का लोगे तो उसमें ये तरीका है उसको निकालने का। कोई दूसरा भी ले सकते हो आप, जैसे कोई दूसरा अगर आप लेते हो, आप लेते हो थ्री फोर माइनस वन और टेन, ये ले लिया आपने, इसका सारणिक निकालना है तो तीन दूना दस, सॉरी तीन दाई तीस, हमेशा पहले ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे, सबसे पहले यही होंगे, फिक्स है ये, पहले इसको नहीं करना है आपको, पहले यही मल्टीप्लाई होगा। ठीक है, उसके बाद चार एकम चार माइनस लगा करके, माइनस का चार है, बीच में माइनस, ये फॉर्मूले का माइनस है, ये समझ लो आप, ये तो हमेशा ही लगेगा। ये बन रहा है आपके पास में तीस प्लस चार चौंतीस। अभी इसका और मैं डिटेलिंग करूंगा, टेंशन मत लो, इसको मैं और एक्सप्लेन करने वाला हूं, बस सुनते रहो पहले आप, और दो तीन निकाल के दिखा देता हूं मैं। जैसे मान लो आपके पास रूट थ्री फोर सेवन और टू रूट थ्री है, ये है, आपने मल्टीप्लाई किया रूट थ्री को टू रूट थ्री से, तो रूट थ्री रूट थ्री मिलकर के थ्री हो गया, इंटू टू चल ही रहा है, तो ये रूट लिखा तो ऐसे जाएगा, लिखा ऐसे जाएगा, माइनस में सेवन इंटू फोर, पहले ये मल्टीप्लाई होता है, फिक्स्ड है, सेवन इंटू फोर उसके बाद में आएगा, तो आप लिखोगे क्या इसको, तीन दूना छह ये हो गया, माइनस में सात चौक अट्ठाईस हो गया, ये आ गया माइनस का बाईस, तो नेगेटिव भी आ सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है कि नेगेटिव नहीं आ सकता, आ सकता है, कोई टेंशन नहीं है उसमें। उसके अलावा जैसे माइनस का फाइव, माइनस का नाइन, टू और सेवन, ये ले लिया मान लो, तो आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, ये बनेगा सात पंजे पैंतीस माइनस का नौ दूनी अट्ठारह माइनस का, बीच में तो माइनस साइन हमेशा ही लगा रहे हैं अपन, ऐसे तो कोई टेंशन है नहीं उसमें तो। तो ये हो जाएगा माइनस का पैंतीस प्लस का अट्ठारह और ये बनेगा माइनस का सत्रह। तो सारणिक दो बाई दो का निकालना का तरीका ये है, और कुछ बात नहीं है। मोटा मोटा ये आपको समझ में आ गया कि टू बाई टू मैट्रिक्स का अगर सारणिक निकालना है तो हम ऐसे निकालते हैं। और होता क्या है सारणिक, सारणिक बेसिकली किसी वर्ग आव्यूह से संबंधित एक मान है बस, और कुछ नहीं है, एक संख्या है। आप लिख देता हूं मैं यहां पर, सारणिक किसी भी वर्ग आव्यूह से संबंधित एक संख्या है प्रत्येक वर्ग आव्यूह से संबंधित आप एक सं-, मतलब प्रत्येक वर्ग आव्यूह को आप किसी संख्या से संबंधित कर सकते हो। संबंधित माने संबंध स्थापित करना, माने अगर आप दो समुच्चय लेके बैठे हुए हो, संबंध एवं फलन अपन ने पढ़ा है, शब्द यूज आ रहा है, वहाँ से कनेक्ट हो रहा है। अब इसको मैं फंक्शन से कनेक्ट करूँगा, देखना कमाल का तरीका बता रहा हूँ आपको भाई, सुनना ध्यान से। सारणिक किसी भी वर्ग आव्यूह से संबंधित एक संख्या है, मतलब प्रत्येक वर्ग आव्यूह किसी ना किसी संख्या से संबंधित हो सकता है। उस संख्या को हम लोग फिलहाल सारणिक कह रहे हैं कि किसी वर्ग आव्यूह को किसी संख्या से हम संबंधित, मतलब संबंधित शो कर रहे हैं, उसको हम लोग सारणिक कह रहे हैं। और अब मुद्दा यह है कि ऐसा ही क्यों बना सारणिक, है ना, वो, वो भी आते हैं। फिलहाल मैं ये बता रहा हूं कि संबंधित शब्द को कैसे इस्तेमाल में ले सकते हो अब आप, इसको मैं अभी एक बार डिटेल में लेता हूं, है ना। चलो टू बाई टू का सारणिक तो अपन ने डिस्कस कर लिया कि टू बाई टू सारणिक का मान इस तरह से निकाल सकते हैं। अगर वन बाई वन का हो तो, जैसे ये है मैट, अ, बॉक्स फाइव, ये मैट्रिक्स ए है मान लो, ये वन बाई वन की है, तो इसका सारणिक कैसे निकालोगे? इसका सारणिक आएगा सिंपल फाइव। वन बाई वन की अगर कोई मैट्रिक्स है तो उसका सारणिक वही आ जाएगा, क्योंकि उसमें कोई कैलकुलेशन होगी ही नहीं, कुछ नहीं होता उसका, उसका सारणिक वही आ जाता है, ठीक है। ऐसे ही थ्री बाई थ्री का भी कुछ कैलकुलेशन का तरीका है, वो तरीका मैं बताऊँगा। अब मैं एक मोटी-मोटी चीज पे आता हूँ आपके लिए कि आपने एक चीज ऑब्जर्व करी होगी कि मैं कोई भी सारणिक बना रहा हूँ तो उसका कोई ना कोई मान आ रहा है। मैं कोई भी सारणिक बना रहा हूँ तो उसका कोई ना कोई मान आ रहा है। किसी भी मैट्रिक्स का मैं सारणिक निकालना चाह रहा हूँ तो कोई ना कोई मान हमारे को मिल रहा है, कोई ना कोई मान मिलेगा। एक दो एग्जाम्पल और ले रहा हूँ मैं, उससे कुछ मैं बताना चाह रहा हूँ। ऐसा भी हो सकता है, अभी तो आपने देखा कि सबके अलग-अलग मान आ रहे हैं, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि दो या दो से ज्यादा सारणिक ऐसे संभव हैं जिनके सेम मान भी आ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिखूं, अ, टू थ्री फोर फाइव, इसका निकालो आप, ये बनेगा पांच दूना दस माइनस चार तिया बारह माइनस का दो आ जाएगा। अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ फाइव, अ, फाइव थ्री फोर टू और इसमें भी माइनस लगा दूँ, चलो, या इसमें माइनस मत लगाओ, आप इसमें लगा दो माइनस। अब बताओ क्या आएगा, अभी भी पांच दूना दस माइनस चार तिया बारह, आंसर आएगा माइनस टू। और दोनों के दोनों एकदम अलग हैं, ये एकदम अलग है, ये मैट्रिक्स ही अलग थी जिसका सारणिक हमने निकाला है, ये मैट्रिक्स और ये मैट्रिक्स तो अलग अलग है ना, तो सारणिक दोनों का अलग अलग है। लेकिन सारणिक का मतलब दो अलग अलग मैट्रिक्स के सारणिक समान आ सकते हैं। सारणिक क्या है? एक संख्या है।
समझ में आई आपको बात? समझना इस चीज को, बहुत गहरी बात बता रहा हूं मैं। सारणिक क्या है? एक संख्या है। किससे रिलेटेड, किससे संबंधित संख्या है? किसी वर्ग आव्यूह से संबंधित एक संख्या है। कहने का मतलब यह हुआ कि आव्यूह और सारणिक एक दूसरे से संबंधित हैं किसी ना किसी फॉर्मेट में। किस फॉर्मेट में संबंधित हो गए, ध्यान से समझना इस चीज को, बहुत गहरी बात बता रहा हूं। एक मैट्रिक्स है A one, A one, A two, नहीं ऐसे बना दो ना इसको, टू बाई टू की मैट्रिक्स ही बना दो ना प्रॉपर। ऐसा करो A one one, A one two, A two one और ए टू टू, ये मैट्रिक्स है हमारी टू बाई टू की, ठीक है। इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट क्या बनेगा, मॉड ए क्या बनेगा, या डिटर्मिनेंट ऑफ ए या सारणिक ए का क्या बनेगा? ये पहले इन दोनों से मल्टीप्लाई हो जाएगा, मतलब A one one into A two two, A one one into A two two minus A one two into A two one, A one two into A two one, यही होगा। क्लियर है? तो सिंपल सी बात है, ठीक है। अब ध्यान से समझो, ये एक मैट्रिक्स है, ये सारणिक है। सारणिक क्या है? इससे सॉल्व होकर एक संख्या आएगी। तो मैट्रिक्स, अगर मैं एक ऐसा सेट बना दूं इधर जिसमें केवल आव्यूह आव्यूह ही लिखे हुए हैं, मैट्रिक्स ही मैट्रिक्स हैं, इस तरफ केवल वर्ग आव्यूह का एक समुच्चय है, इस तरफ मैं संख्याएं लिख रहा हूं, आर समुच्चय ले रहा हूं, वास्तविक संख्याओं का एक समुच्चय ले रहा हूं मान लो एक बार के लिए। तो वास्तविक संख्याओं का क्या, बल्कि काल्पनिक संख्याएं भी आ सकती हैं, क्योंकि हम लोग अगर यहां पर आयोटा वगैरह लगाएंगे तो भी उसका सारणिक तो निकल सकता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो आप वहां पर आर की जगह बल्कि मैं तो कहता हूं सी ही ले लो, कॉम्प्लेक्स नंबर्स ले लो कंप्लीट ही, है ना। वर्ग आव्यूह ले रहे हैं, वर्ग आव्यूह में वन बाई वन का भी आव्यूह हो सकता है, टू बाई टू का भी हो सकता है, थ्री बाई थ्री के भी हो सकते हैं, जितने पॉसिबल है सारे ले लो आप। अब आपने जैसे मान लो केवल वन बाई वन का लिया एक फाइव, उससे संबंधित संख्या कौन सी हो गई फाइव। आपने ये ले लिया टू थ्री फोर फाइव, इससे संबंधित कौन सी संख्या आ गई माइनस टू। आपने ये ले लिया five minus three minus four two, उससे संबंधित संख्या कौन सी आ गई अगेन माइनस टू। अलग भी आ सकती है, आप इधर के लो कोई एग्जाम्पल, अलग आएगी संख्या, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। जैसे ये लोगे आप तीन चार माइनस एक दस, तीन चार माइनस एक दस, इससे संबंधित संख्या कौन सी आ रही है, इससे संबंधित संख्या आ रही है चौंतीस, थर्टी फोर, इससे संबंधित थर्टी फोर है। तो मैं बस ये बताना चाह रहा हूं, आव्यूह आपको समझ में आ जाएगा कैसे निकालते हैं, वो कोई बड़ी बात नहीं है। वो तो अभी मैं दस मिनट में पूरी चार पॉइंट एक प्रश्नावली खत्म करा सकता हूं आपको बिना ये सब समझाए। लेकिन मैं बस ये समझा रहा हूं कि सारणिक और आव्यूह आपस में कनेक्टेड हैं, किसी एक फलन के रूप में। यहां पर एक फंक्शन क्रिएट हो गया है, एफ फंक्शन बन गया ये एक तरीके से एफ फंक्शन बन गया। वर्ग आव्यूह को आप कुछ भी नाम दे दो, स्क्वायर मैट्रिक्स को एस से नाम दे दो भले ही, इसके समुच्चय को वर्ग आव्यूह मतलब स्क्वायर मैट्रिक्स, मैंने एस नाम दे दिया इस समुच्चय को। जितने भी दुनिया की वर्ग आव्यूह है वो एस समुच्चय में है, और इधर कॉम्प्लेक्स नंबर्स ले लिए मान लो मैंने। तो फंक्शन डिफाइन किया जा सकता है एस से लेकर के सी में, आव्यूहों के समुच्चय से लेकर के सारणिकों के मानों में, मतलब प्रत्येक आव्यूह किसी ना किसी संख्या से संबंधित है, वो संख्या उस आव्यूह का सारणिक का मान है। और ये सारणिक का मान इतना महत्वपूर्ण क्यों है, क्यों निकालना चाह रहे हैं हम ये सारणिक का मान, या यही मान क्यों निकाला, अभी समझा दूंगा ये मैं, उसकी टेंशन मत लो, वो मैं अभी समझा दूंगा कि यही क्यों निकाला। मोटी मोटी बात यह है कि मैट्रिक्स इधर लो, उधर सारणिक के मान लोगे तो आपस में एक संबंध स्थापित हो रहा है। आप देखो फंक्शन में दो लोग किसी एक से कनेक्टेड हो सकते हैं कि नहीं, दो अलग-अलग मैट्रिक्स का, ध्यान से समझना, दो अलग-अलग मैट्रिक्स का किसी एक से संबंध हो सकता है, सही बात है, लेकिन किसी एक से दो तीर नहीं निकल सकते। तो आप सोच लो, देख लो, इसके दो मान आ रहे हैं क्या, माइनस टू ही आएगा, इकलौता मान आएगा। किसी भी मैट्रिक्स का जो आव्यूह निक-, किसी भी मैट्रिक्स का जो डिटर्मिनेंट आता है, किसी भी आव्यूह का जो सारणिक आता है, वो अद्वितीय आता है, दो मान नहीं आएंगे कभी भी, सिंगल वैल्यू आएगा, किसी एक का एक ही मान आएगा। हो सकता है दो अलग-अलग लोगों का सेम मान आ रहा है, वो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन किसी एक व्यक्ति का दो आंसर नहीं आएंगे, किसी एक मैट्रिक्स के दो सारणिक नहीं आएंगे, दो या दो से ज्यादा मैट्रिक्स का एक वैल्यू आ सकता है। तो इसलिए हम कहते हैं कि हाँ, ये फलन की तरह इसको स्टडी किया जा सकता है, फलन की तरह इसको देखा जा सकता है। देखने का नजरिया आप फलन के रूप में भी रख सकते हो इसका, यह भी एक संभावना है, ठीक है। बाकी मोटा-मोटा तो बस यही है कि आव्यूह से संबंध रखने वाली एक संख्या है, वो हर एक वर्ग आव्यूह से संबंधित एक संख्या है, पर्टिकुलर संख्या। वो संख्या निकालने का एक फिक्स तरीका है। जैसे टू बाई टू का तरीका यह है, वन बाई वन में मैंने बोला कि वही आ जाएगा आंसर, थ्री बाई थ्री का मैं तरीका भी सिखा दूंगा। लेकिन अब मुद्दे की बात यह आती है कि यही क्यों लिखा, या ये वाली चीज इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है कि भाई ये इससे मल्टीप्लाई हो जाए, फिर माइनस साइन लग के ये इससे मल्टीप्लाई हो जाए, ये इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? ये यहां सोचने की बात है अब कि ये पर्टिकुलर वैल्यू इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है। ऐसा क्यों नहीं किया कि इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, फिर माइनस करके इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, कर सकते थे ना भाई, अपनी मर्जी बना रहे हैं हम तो। <laughs> या फिर ये भी कर सकते थे इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दिया, फिर माइनस करके इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दिया, लेकिन ऐसा तो किया ही नहीं है।
ऐसा तो किया ही नहीं है। तो क्यों नहीं किया? बीच में माइनस ही क्यों लगाया, प्लस क्यों नहीं लगाया, क्या रीजन है, उस पर अब बात करेंगे अपन, ठीक है। यहां तक आप लोगों को क्लियर हुआ क्या? दीपांशु हेलो बेटा, यहां तक आपको क्लियर हुआ क्या? शिवम, हाँ दस मिनट लेट आने में मस्त लगता है यार, मजा आ जाता है। <laughs> अरे हो जाते हैं भाई लेट, क्या करें यार। आज मेरे क्या है गले में इशू हो रहा था, गले में दर्द हो रहा है एक्चुअली, तो मैं एकदम काढ़ा वाड़ा बना करके गला थोड़ा सेट करके आया हूँ। हाँ अभी थोड़ा बेटर है, हालांकि काढ़े से फ़ायदा तो मिलता है वैसे, तुम लोग भी यूज़ लिया करो, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ये कहता है गला थोड़ा ठीक तो होता है। हालांकि मुझे यकीन है क्लास ख़त्म होते होते तक फट जाना है मेरा गला <laughs> लेकिन ठीक है। आ, बहुत बढ़िया अमन। <clears throat> सेजल ने कहा कि सर मेरे ट्वेंटी थर्ड मार्च से एग्ज़ाम है एनुअल के, सर मेरा फर्स्ट पेपर MATHS का है, सर मेरी फुल तैयारी हो चुकी है, सर अभी मेरे थर्ड मंथली पेपर हुए थे उसमें मेरे पच्चीस में से पच्चीस हैं। क्या बात है, वेरी गुड, ये होती है बात, मज़ा आ गया सुन करके, बहुत ही बढ़िया बेटा। चलिए तो आगे बढ़े बच्चों, यहां तक तो कुछ बताया ही नहीं मैंने, सिंपल मैंने टू बाई टू मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं वो बताया है, ऐसे ही क्यों निकालते हैं वो तो मैं अब बताऊंगा। बाकी ये चीज समझ में आ रही है कि एक अगर आव्यूह है तो उससे संबंधित कोई एक संख्या होगी, उसको हम कनेक्ट करके फलन का नाम दे सकते हैं उस संबंध को, क्योंकि फलन क्या होता है, एक विशेष प्रकार का संबंध होता है, यही तो होता है। तो एक आव्यूह एक संख्या से संबंधित है, वो इस तरह का संबंध बन रहा है कि हम उसको फलन नाम दे रहे हैं, कोई टेंशन ही नहीं है यहां तक तो। अब हम लोग आगे की चर्चा शुरू करते हैं, ठीक है, बहुत ही बढ़िया बेटा। आ, शिवम बढ़े आगे बेटा। ये मैं ऐसे ही बस मन की शांति के लिए पढ़ा रहा हूं तुम्हारे को, बाकी इस पे कोई क्वेश्चन नहीं है। <laughs> ये केवल तुम्हारे को फील करवाने के लिए पढ़ा रहा हूं मैं, क्वेश्चन तो कुछ और ही बनेंगे अभी, मैं अभी बताऊंगा क्वेश्चन। क्वेश्चन बहुत ईजी है यार, क्वेश्चन में ऐसा कुछ दम नहीं है। चार पॉइंट एक प्रश्नावली मैं चाहता तो अभी तक खत्म करवा देता तुम्हारी, इतनी सिंपल है, आधे घंटे, आधे घंटे की ही है वो, इतनी दम वाली बात नहीं है उसमें। लेकिन अभी थोड़ा सा फील करेंगे ना, और कुछ कुछ चार पॉइंट एक प्रश्नावली में ऐसी चीजें हैं जो अपन डेराइव कर लेंगे एज ए फॉर्मूला, क्योंकि वो एनडीए, जेई इस तरह के जो पेपर्स होते हैं उनमें डायरेक्ट क्वेश्चन के तौर पर आती हैं, बड़े क्वेश्चन बन करके, तो इसलिए थोड़ा फील करवाने की जरूरत है बस, है ना, इसलिए चल रहे हैं अपन, आराम आराम से चलेंगे, आप जल्दबाजी मत करना, बस मैं जो पढ़ा रहा हूँ शांति से पढ़ते रहो। सिलेबस मैंने बोल दिया तुम्हारा दिवाली तक खत्म करा देंगे, नवंबर तक खत्म करा देंगे तुम्हारा सिलेबस हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ में, निश्चिंत रहो आप।
अब देखो सुनो, ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, है ना, ध्यान से समझेंगे इस चीज को। आ, आपको याद है तो हमने टेंथ क्लास में भी सीखा है एक चीज, दो pair of linear equation in two variables, third chapter था दसवीं कक्षा में, आपको शायद याद है या नहीं है, अभी मैं लिखूंगा तो याद आ जाएगा, जिसमें आपने सीखा था कि दो अलग-अलग समीकरण हैं, रैखिक समीकरण हैं, एक है a one x plus b one y plus c one बराबर में जीरो, एक होती है a two x plus b two y plus में सी टू बराबर में जीरो, है ना। ये अपन ने सीखा हुआ है। कहां सीखा हुआ है? दसवीं कक्षा में ऐसे दो समीकरण हुआ करते थे जिनको हम लोग हल किया करते थे। हल करने के लिए हमने बहुत तरीके अपनाए। हमने अपनाया ग्राफीय विधि, याद आ रहा होगा थोड़ा बहुत। हमने अपनाया प्रतिस्थापन विधि, आज तक अपना रहे हैं प्रतिस्थापन विधि, विलोपन विधि से तो आज तक ही कर रहे हो आप लोग। हमने विलोपन विधि अपनाई इसको हल करने के लिए, और फिर हमने अपनाया वज्र गुणन विधि। ये सब चीजें हमने की थी इनको हल करने के लिए, दो समीकरणों को हल करने के लिए इतने ताम तंबूरे अपन ने लगा दिए थे। लगाने के पहले जब हम ग्राफीय विधि पढ़ रहे थे, आपको याद हो तो 3.1 प्रश्नावली में हमने तीन अलग-अलग केसेस की स्टडी कर ली थी, 3.1 और 3.2 में ही, कि तीन तरह की ऐसे कॉम्बिनेशन पॉसिबल हैं रेखाओं के। इनको ग्राफ बनाते हैं तो एक सरल रेखा आती है। आपने ये तक तय कर लिया था 3.1 3.2 पढ़ते समय ग्राफीय विधि से ही अलग-अलग एग्जाम्पल्स लेकर के कि या तो इनका ग्राफ ऐसे बनेगा जो एक दूसरे को कट करेगा, या फिर इनका ग्राफ ऐसा बनेगा कि एक के ऊपर एक आ जाएंगे, या फिर इनका ग्राफ ऐसा बनेगा कि ये दोनों एक दूसरे के समानांतर आएंगे। ग्राफ बनाने पर दोनों रेखाएं, ये अपन ने सीखा हुआ है, ठीक है। ये वाला कहलाती थी प्रति-, प्रतिच्छेदी रेखाएं। आपको याद आ रहा होगा थोड़ा बहुत, मैं हल्का सा याद दिलाने की कोशिश कर रहा हूं बस। ये कहलाती थी संपाती रेखाएं और ये कहलाती थी समांतर रेखाएं। हम जब भी इनको हल करते हैं तो हल करने के बाद हमारी कोशिश रहती है कि हमें अद्वितीय हल मिल जाए, एक सिंपल सा आंसर मिल जाए। वो आंसर सिंपल सा केवल प्रतिच्छेदी रेखाओं में ही मिल सकता है, क्योंकि एक बिंदु पर ये प्रतिच्छेद कर रही है। यहां तो अनंत बिंदुओं पर प्रतिच्छेद हो रही है, एक के ऊपर एक है, इसलिए इसमें अनंत हल आते हैं तो हमारे कोई काम का नहीं बचता वो। यहां समांतर रेखाएं हैं, एक भी बिंदु पर प्रतिच्छेद नहीं कर रही तो कोई हल ही नहीं मिलता, ये भी अपने काम का नहीं बनता फिर उस केस में। मिला जुला करके अगर आपको हल चाहिए तो प्रतिच्छेदी रेखाओं में मिलेगा। अद्वितीय हल मिलते हैं यहां पर, अद्वितीय हल जो कि हमारे काम के होते हैं, अद्वितीय हल मिलते हैं यहां पर। अनंत हल आते हैं। अनंत हल का क्या करेंगे हम यार, और ये कोई हल ही नहीं मिलता इसमें, तो कोई हल नहीं। फिर हमने कुछ तरीके निकाले, हमने देखा कि भाई ऐसे तो काम नहीं चलेगा, बार बार ग्राफ बनाएंगे क्या, पागल हो जाएंगे, इतना लंबा प्रोसेस होता है ग्राफ बनाने का। तो फिर ग्राफ बना करके चेक करें साहब कि प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं, संपाती हैं या समांतर है, या फिर मान लो आपको प्रतिस्थापन विधि, विलोपन विधि, वज्रगुणन विधि कोई भी अपनानी है, तो अपनाने के बाद पता चलेगा कि इसका तो आंसर ही नहीं आ रहा। उससे अच्छा है कि देख करके समझ में आ जाए कि आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा। उसके लिए अपन ने क्या तरीका अपनाया था, अपन ने कहा था कि भैया अगर अद्वितीय हल चाहिए, जो कि सबसे बढ़िया कंडीशन होती है, सबसे बढ़िया चीज होती है, तो उसकी शर्त होती है कि ए वन बटे ए टू बराबर नहीं होना चाहिए बी वन बटे बी टू के, होती है। यहां पर क्या होता है, अगर ए वन बटे ए टू बराबर हो गया बी वन बटे बी टू के, तो या तो संपाती रेखाएं बनेंगी या फिर समांतर रेखाएं बनेंगी, लेकिन हमारे पास में प्रतिच्छेदी रेखाएं नहीं बनेंगी। ठीक है, संपाती के लिए यह था कि सी वन बटे सी टू निकाल लो, बराबर आ गया तो संपाती, नहीं तो बराबर नहीं आया तो समांतर। मोटा मोटा हमारे इतना ही काम आएगा कि ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के, यहां पर ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के, और यहां भी बराबर है और यहां बराबर नहीं है। मोटा मोटा इतना देखने की जरूरत है। इसको कहां से कनेक्ट करूंगा मैं अभी देखना, आगे आगे दिखाऊंगा आपको कहां कनेक्ट करने वाला हूं मैं, ध्यान से सुनते रहो बस आप, इतना बस केवल याद दिलाने के लिए, बस ऐसे ही याद दिलाने के लिए बताया है। अब इसको आगे कनेक्ट करूंगा मैं इस चीज को, ठीक है, आगे सुनना। ये आपने बना दिया A one X plus B one Y plus C one बराबर में zero, A two X plus B two Y plus C two बराबर में जीरो। मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं क्या, इसी को मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, देखना, A one X plus B one Y बराबर माइनस का सी वन, मैंने इसको उधर ले लिया, इसको भी उधर ले लिया, तो A two X plus B two Y बराबर में माइनस का सी टू। इन दोनों समीकरणों को मैट्रिक्स की मदद से भी हल किया जा सकता है। इन दोनों समीकरणों का एक मैट्रिक्स फॉर्मेट भी संभव है, उससे भी इसको हल किया जा सकता है। ये हम इसी चैप्टर में सीखेंगे, सारणिक में ही। तीन, दो या तीन इक्वेशंस को, मतलब x और y की इक्वेशंस होंगी तो दो इक्वेशंस होंगी, x y z में होंगी तो तीन इक्वेशंस होंगी, उनको कैसे सारणिक और मैट्रिक्स की हेल्प से सॉल्व करते हैं, ये अपन लास्ट इसी चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज शायद 4.5 है उसमें सीखने वाले हैं, है ना। तो बहुत ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, ये सब अपन सीखेंगे। फिलहाल मैं यहां से इसको मैट्रिक्स रूप में बदल के बता रहा हूं आपको, ये वहां भी काम आएगा, इस चैप्टर में काम आएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एक तो आप इसका ए मैट्रिक्स मान लो, ये जो संख्याएं हैं, ये जो गुणांक है A one, B one, A two, B two, ये मैंने ए मैट्रिक्स मान ली। एक मैं कैपिटल एक्स मैट्रिक्स मान लेता हूं, जो हमारे चर जो भी हैं उनकी मैट्रिक्स है। चर कौन कौन है, एक्स और वाई। इसकी आप कॉलम मैट्रिक्स बना दो, ये एक्स और वाई है। उसके बाद इस तरफ जो भी बन रहा है इसको कुछ भी नाम दे दो आप, बी नाम दे दो, भले कोई भी मैट्रिक्स दे दो, बी नाम दे दिया मैंने तो, माइनस का सी वन माइनस का सी टू, इससे कोई लोड नहीं है, बी मैट्रिक्स का कोई खास रोल नहीं है, रोल है इन दोनों का खास। अब आप एक काम करना जरा, मैं बस ये कहना चाह रहा हूं कि ये जो चीज लिखी हुई है इसको मैट्रिक्स रूप में ऐसे लिख सकते हैं क्या, A X is equal to B, समझो इस चीज को, ऐसे लिख सकते हैं क्या, समझना इस चीज को, A X is equal to B. बहुत सारी चीजें कनेक्ट होंगी एक दूसरे से, तब आपको समझ में आएगा कि मैट्रिक जो सारणिक का मान निकाल रहे हैं वो वैसा ही क्यों निकाल रहे हैं जो बताया है आपको। आपका ध्यान थोड़ा भी हिला गड़बड़ हो जाएगी, ध्यान से सुन लो मेरी बात, वरना पूरा वीडियो वापस देखना पड़ेगा, ध्यान हिलते ही गड़बड़ हो जानी है। सारा कंसंट्रेशन सिर्फ सामने रखना है आप लोगों को, ठीक है। बहुत सारी चीजें इधर उधर से कनेक्ट करने वाला हूं मैं। प्यारा यूपी बेटा, वो एप्लीकेशन पे करवाऊंगा मैं। A X is equal to B है, A X is equal to B है क्या, चेक कर लो एक बार। ये आ, ए को एक्स से मल्टीप्लाई करना जरा, ए इंटू एक्स कितना बन रहा है, मल्टीप्लाई करेंगे तो ऐसे ही मल्टीप्लाई होता है, ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, A one X plus B one Y, A one X plus B one Y, और सेम ऐसे नीचे वाला यूं इससे A two X plus B two Y, A two X plus B two Y, ये हमारा ए एक्स बन गया। ऐसे ही बी मैट्रिक्स तो ये है ही, है ना। अब देखना जरा ए एक्स को बी से इक्वल कर देंगे तो इसको अगर मैं इक्वल कर दूं माइनस के सी वन माइनस के सी टू से, तो क्या होगा कंपेयर करने पर, ऊपर वाला इसके बराबर A one X plus B one Y बराबर माइनस का C one, A two X plus B two Y बराबर माइनस का सी टू हो गया। कहने का मतलब ये हुआ कि जो दो चर वाले रैखिक समीकरण थे उनको हम मैट्रिक्स फॉर्मेट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं और फिर इससे आंसर भी निकाल सकते हैं। भाई इसका आंसर क्या है, एक्स और वाई की वैल्यू। मतलब अगर यहां से आपको एक्स मैट्रिक्स मिल जाए, एक्स मैट्रिक्स एक्चुअली हम पढ़ेंगे आगे कैसे मिलेगी, B into A inverse, B into A inverse, ये ए मैट्रिक्स उधर डिवाइड में नहीं जाएगी क्योंकि डिवाइड तो होता नहीं है मैट्रिक्स का, इनवर्स हो जाता है, तो ये मैट्रिक्स उधर जाकर के इनवर्स में कन्वर्ट हो जाएगी। तो इस ये अपन आगे पढ़ेंगे, है ना। अभी मान लो कि होती है ऐसा, x बराबर b इंटू ए इनवर्स बन जाएगा, तो उससे x की वैल्यू आ जाएगी, मतलब ये मैट्रिक्स का मान आ जाएगा, ये मैट्रिक्स का मान आ गया, मतलब ऊपर जो लिखा है वो x का मान है, नीचे जो लिखा है वो y का मान है, और इससे ये समीकरण हल हो गई। तो मोटी मोटी बात यह है कि इन समीकरणों को हल करने के लिए एक मैट्रिक्स वाला तरीका भी है, ठीक है। चलिए अब कुछ ऐसी रेखाएं तो होती ही हैं जिनका आंसर नहीं निकाला जा सकता।
सही बात है। कुछ ऐसी होंगी जिनका आंसर नहीं निकाला जा सकता। सही बात है कि नहीं, ये बताओ मुझे। अपन ने यहां पर देखा ये समीकरणें कुछ ऐसी हो सकती हैं जिनका आंसर ही नहीं आएगा। जैसे अगर मैं समांतर रेखाओं का केस क्रिएट कर दूं, two x plus three y is equal to five और two x plus three y is equal to seven, इसका कोई हल नहीं निकलने वाला। हमें पता है, हमने पढ़ा है दसवीं में ही, अभी क्या बताएं आपको उसके बारे में। दसवीं में पढ़ लिया था कि ए वन, ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू और बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू के, तो उसका कोई हल ही नहीं निकलता क्योंकि वो समांतर रेखाएं होती हैं। तो कभी-कभी ऐसी पेयर ऑफ इक्वेशंस भी हो सकती है जिनका कोई हल ही नहीं निकलेगा, या फिर अनंत हल आएंगे जो अपने काम के नहीं है। अपने काम का तो होता है इकलौता हल आए, है ना। ये दोनों केस अपने काम के नहीं है। ठीक है, सुनना आप ध्यान से। और इस इक्वेशन का मैट्रिक्स रूप में देखें तो हल कब निकलेगा? जब आप b को a इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दोगे। भैया b को a इनवर्स से तो तब मल्टीप्लाई करोगे ना जब a इनवर्स निकल पाएगा। B को a इनवर्स से तो तब मल्टीप्लाई करोगे जब a इनवर्स निकल पाएगा। A इनवर्स निकलता है कि नहीं निकलता है ये किस पर निर्भर कर रहा है? मैंने पहले भी बताया था आपको 3.4 प्रश्नावली में कि आप डायरेक्ट देख सकते हो टू बाई टू मैट्रिक्स में तो उसका सारणिक निकाल करके जीरो आ रहा है कि नहीं आ रहा। अगर सारणिक ही जीरो आ रहा है तो उसका इनवर्स नहीं निकाल सकते आप, और इनवर्स नहीं निकाल सकते तो एक्स का मान नहीं आएगा, मतलब वो समीकरण हल नहीं हो सकती। ये मैंने 3.4 में बताया था। अब सुनना ध्यान से, ये मैट्रिक्स कौन सी है? ए मैट्रिक्स ये रही, ए मैट्रिक्स है A one B one A two B two, ठीक है। या आप ये समझ लो कि इस तरह की इक्वेशंस के लिए आंसर आने की कंडीशन क्या है, ए वन बटे A two not equal to B one upon B two, A one upon A two is not equal to B one upon B two. Cross multiply करना जरा, ये इधर मल्टीप्लाई करना, A one B two is not equal to ये A two B one, A one B two इसको इस तरफ लेके आ जाओ, माइनस का A two B one is not equal to zero. अगर ऐसा है तो अद्वितीय हल मिलेगा, मतलब हल मिलेगा, इक्वेशन सॉल्व होगी। मोटा मोटा बोले तो इक्वेशन सॉल्व होगी, देसी भाषा में बोले तो कब होगी? जब A one B two minus A two B one is not equal to zero आएगा तो इक्वेशन सॉल्व होगी।
A one B two minus A two B one. क्या चीज है ये? हमने कहा था इसको हम क्या बोल रहे हैं, हमने कहा था इसको हम बोल रहे हैं सारणिक। इसी को क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि भैया यही एक इंपॉर्टेंट चीज आ रही है यहां पर, इसकी बहुत वैल्यू है। ये अगर जीरो के बराबर नहीं हुई तो इक्वेशन सॉल्व हो जाएंगी, लेकिन ये जीरो के बराबर हो गई इक्वेशन सॉल्व ही नहीं होगी। इतना कमाल का रिजल्ट दे रही है ये। तो इसका मतलब ये कुछ वैल्यू है जो बड़ी काम की वैल्यू है, इसको नाम दे दिया सारणिक, इस वैल्यू को, क्योंकि हमें इक्वेशन सॉल्व करने के लिए यूज लेना था मैट्रिक्स का। ये सबसे ज्यादा यूज लिया जाता है मैट्रिक्स का। सबसे पहले यही डिस्कवर किया गया था कि मैट्रिक्स की मदद से ये समीकरणों को कैसे हल करें, बड़ी-बड़ी कॉम्प्लिकेटेड समीकरणों को। और मैं एक और चीज बताता हूं, प्रोग्रामिंग अगर किसी को आती है, आप आगे जाकर के सीखोगे, इंजीनियरिंग वगैरह करोगे तो प्रोग्रामिंग में इस कॉन्सेप्ट का बेहद इस्तेमाल होता है। इसकी मदद लेकर के आप एक्स इन इक्वेशंस को सॉल्व कर सकते हो, इस मैट्रिक्स वैट्रिक्स की हेल्प लेकर के सब कुछ किया जा सकता है। मतलब ये पॉसिबल है, ऐसे कैलकुलेटर आते भी हैं, अभी भी आते हैं, कि आप सिंपल वैल्यूज डालोगे और तीन समीकरण एक साथ सॉल्व हो जाएंगे एक्स वाई जेड की, चार हो जाएंगी। तो ये सब किससे पॉसिबल है? प्रोग्रामिंग से। और इसलिए क्योंकि हम कैलकुलेट कर पा रहे हैं कि क्या चीज इंपॉर्टेंट है, सारणिक का कैसे इंपॉर्टेंस है। तो मोटी-मोटी बात, हमें अगर अद्वितीय हल चाहिए, हम चाहते हैं कि समीकरणें हल हो जाएं जो दोनों समीकरणों की जिनकी बात चल रही है, तो उसके लिए A one B two minus A two B one not equal to zero होना चाहिए। मतलब ये जो नंबर है ये बड़ा काम का नंबर है, इसको सारणिक नाम दे दिया क्योंकि ये बहुत काम का है तो सारणिक नाम दे दिया, उसी को पढ़ेंगे कि भैया कैसे कैलकुलेट करें, क्योंकि ये बहुत काम का है तो कैलकुलेट करना आना चाहिए अपने को। अब वो सीखेंगे अपन। यहां तक बताओ मुझे कोई दिक्कत है क्या? <clears throat> बहुत ही बढ़िया विकास पाठक, 99 मार्क्स तो बहुत अच्छे मार्क्स हैं। एक नंबर और लाना है इस बार, बस 12वीं में 100 नंबर चाहिए अपने को, तब आएगा असली मजा। तुम लोगों में से जो 100 नंबर लेके आएगा ना, उससे मैं डायरेक्ट बात करूंगा जूम पर और उसको लाइव करवा दूंगा मैं यूट्यूब पर ट्वेल्थ क्लास में। और मैं ही नहीं, सारे टीचर्स बात करेंगे। जहां जहां तुम लोग 100 नंबर लेके आओगे सारे टीचर्स तुमसे बात करेंगे। और वो जूम, जूम की जो तुम्हारी बातचीत है प्रॉपर सिस्टमेटिकली, बाकी लोगों बच्चों को भी प्रेरणा मिले, उसके लिए हम लोग यूट्यूब पर डालेंगे सारी की सारी, जितने बच्चे लेके आएंगे। और मुझे यकीन है इस बार बहुत सारे बच्चे लेके आएंगे, मेहनत उस लेवल की करेंगे अपन सब मिल करके करेंगे, केवल आप लोगों को नहीं करनी, हम भी करेंगे। हालांकि आप लोगों के बिना काम नहीं हो पाएगा। <laughs> आ, ये क्या कह रहा है nikhil sir का स्टूडेंट कह रहा है सर प्लीज आपके इतना ही, इसका आगे तो बताओ बेटा, कुछ समझ नहीं आ रहा क्या कहना क्या चाहते हो। हाँ सत्य प्रकाश, अच्छा sir I am Aastha, sir आप ट्वेल्थ को फिर से स्टार्ट करेंगे क्योंकि ये तो आपने इलेवेंथ में ही शुरू कर दिया था जो मैं इलेवेंथ में नहीं देख पाई थी। हाँ हाँ करवा देंगे, निश्चिंत रहो आस्था, मैं करवा दूंगा, एक उचित समय देख करके आपको APPLICATION पर ही अलग से लाइव लेकर के करवा दूंगा उन सभी बच्चों को जिन्होंने ये नहीं पढ़ा है, है ना। आप निश्चिंत रहो उसके लिए, प्रॉपर सिस्टमेटिकली पूरी क्लासेस करवाऊंगा मैं आप लोगों की APPLICATION पर। APPLICATION में बहुत क्लासेस होंगी इस बार। सोशल साइंस से नहीं होती बेटा इंजीनियरिंग, <laughs> इंजीनियरिंग साइंस MATHS से ही होती है और कोई सब्जेक्ट से नहीं होती, सिर्फ साइंस MATHS अगर आप लेते हो तो इंजीनियरिंग कर सकते हो। सो, बीस परसेंट क्या कहा इसने? अमन कह रहा है कि हेलो सर, मेरा पेपर एंड ही एंड हो गया, मेरे MATHS पेपर एनसीईआरटी से दो लेवल ऊपर था, कुछ क्वेश्चंस आर डी शर्मा की बुक से मिलते थे, ओनली एनसीईआरटी बुक से दस बीस परसेंट क्वेश्चंस आए थे सर, मेरे तीन चार सवाल छूट गए हैं। टेंशन मत लो अमन, बारहवीं क्लास में आपके एक सवाल नहीं छूटने देंगे, क्योंकि बारहवीं क्लास में जिन जिन बुक्स से आपका होमवर्क बनाया जा रहा है ना, मैं आपको बताता हूँ। एक तो आर डी शर्मा, आर डी शर्मा का तो कोई सवाल छोड़ेंगे नहीं आप लोगों के लिए, टेंशन ही मत लो, आपको तंग नहीं करेगी R D Sharma. R D Sharma, JEE के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस, एनडीए के previous years questions, state, state engineering के एग्जाम्स जो होते हैं उनके प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस। एक बुक और है, वो है इंटरनेशनल बोर्ड की। इंटरनेशनल बोर्ड की मेरे पास एक बुक है, क्योंकि मैं कुछ ऐसे बच्चों को पढ़ाया करता था जो इंटरनेशनल बोर्ड से थे, तो उनकी कुछ बुक्स मेरे पास हैं, उनकी रख ली थी मैंने एक्चुअली जान करके, क्योंकि उनमें क्वेश्चंस थोड़े अच्छे लेवल के होते हैं। तो इंटरनेशनल बोर्ड की जो बुक्स चलती हैं, आप कभी सर्च करोगे तो आईसीएसई बोर्ड है, उसकी बुक्स चलती हैं उससे। इनके अलावा एक और बुक है आर एस अग्रवाल। आर एस अग्रवाल से इतना नहीं बनाते क्योंकि ये कवर हो जाता है तो आर एस अग्रवाल की जरूरत नहीं पड़ती है। इनसे आपका होमवर्क डिजाइन होता है इन बुक्स को रेफरेंस में लेकर के। और इसमें क्या पैटर्न फॉलो करते हैं, 4.1 है तो 4.1 पढ़ करके आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाओ 4.1 से रिलेटेड केवल, क्योंकि आप कभी जेई की मान लो किताब ले रहे हो, चैप्टर वाइज भी ले रहे हो, तो उसमें मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट दो चैप्टर का मिक्स एक चैप्टर बनाते हैं, खिचड़ी बन जाएगी, तुम्हें समझ में नहीं आएगा कैसे प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस करने का बेस्ट तरीका हमने 10-10 दिन यहां पर डिस्कस करके यही निकाला कि भैया प्रश्नावली के हिसाब से बच्चों को होमवर्क दो।
उसमें एडवांस क्वेश्चन दे दो, क्योंकि नॉर्मल तो वो पढ़ ही लेंगे यूट्यूब से शांति से। एडवांस क्वेश्चन सिस्टमेटिकली जमा करके उनको प्रश्नावली हिसाब से दे दो, और जो और एडवांस क्वेश्चन हो, ज्यादा ही मिक्स क्वेश्चन हो, दो तीन प्रश्नावली हो गए, उसको विविध प्रश्नावली बना करके डाल दो होमवर्क में। तो ऐसा ही होमवर्क डिजाइन कर रहे हैं आप लोगों के लिए। अभी फोर्थ चैप्टर में तुम देखना विविध प्रश्नावली में क्या लेवल के क्वेश्चंस तुम लोगों को मिलेंगे, जेई के, एनडीए के, इन बोर्ड इन इंजीनियरिंग एग्जाम्स के सारे पेपर्स मिलेंगे। भाई जिसने MATHS ली है इंजीनियरिंग तो करनी ही है उसको, तो उसकी तो तैयारी एक लेवल पे करवानी हमारी भी जिम्मेदारी होती है। हालाँकि आप लोगों को हमने ट्वेल्थ की ही जिम्मेदारी दी है, मतलब ट्वेल्थ का ही कमिट किया है, लेकिन आपकी तैयारी इस लेवल की हो जाएगी कि अगर आप सिस्टमेटिक पढ़ते हो तो आप एनडीए निकाल सकते हो और जेई मेंस भी निकालने लायक हो सकते हो। जबकि जेई की तैयारी नहीं करवा रहे हैं <laughs> क्योंकि जेई की तैयारी के लिए पीछे बहुत प्रिपरेशन चाहिए, वो तैयारी नेक्स्ट ईयर से शुरू करेंगे हम लोग यहाँ पर, और फिर वो तैयारी शुरू होएगी तो फिर वो नेक्स्ट लेवल तैयारी होगी जो कोई मतलब करवाने की सोचता भी नहीं है, हिंदी मीडियम में तो खास तौर पर नहीं सोचता है। तो बिना कमिटमेंट के भी आप ढंग से होमवर्क करते हो तो ये दो चीजें निकाल लोगे आप, मैं बता रहा हूं आपको, बिना कमिटमेंट के। जबकि कमिट भी नहीं किया कि ये तुम निकालोगे, इसकी तैयारी करवा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं बोला है, सिर्फ ट्वेल्थ की तैयारी के साथ में करवा दोगे तुम। ये है आपके उस जिज्ञासा, उस बात का जवाब। तो मेरे ख्याल से इस बार ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम में एक सिंगल क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए दुनिया में से, आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे अगर आपने ये होमवर्क कर दिया तो। ट्वेल्थ बोर्ड क्लियर हो जाएगा, ये कुछ एग्जाम्स जो इंजीनियरिंग के होते हैं सब क्लियर हो जाएंगे, कुछ नहीं छूटेगा, मेरी गारंटी है। मैं अपनी जिम्मेदारी लेता हूं इस चीज की, पूरी जिम्मेदारी मेरी है। और इसमें ऐसा भी नहीं है कि जैसे तीसरा चैप्टर हो गया उसकी विविध प्रश्नावली सब बना दी, 3.1, 3.2, 3.3, 3.4 बना दी, उसके बाद क्या करने वाले हैं पता है आपको? विविध प्रश्नावली बना के छोड़ दी, लेकिन पूरे साल में और भी तो अच्छे क्वेश्चंस मिल सकते हैं ना <laughs> मिलेंगे। मान लो पूरे साल में इकट्ठे और हो गए 15-20 क्वेश्चंस, जो ऐसा लगा यार वो भी डल जाते तो मजा आ जाता, तो उसको भी नई विविध प्रश्नावली 2 करके डाल देंगे <laughs> मतलब विविध प्रश्नावली पार्ट 2 करके डाल देंगे, और मिलेगा पार्ट 3 करके डाल देंगे। क्वेश्चंस डालते चले जाएंगे, आपको बस प्रैक्टिस करते चले जाना है। आपके ऊपर है कितनी प्रैक्टिस करते हो, इतना सिस्टमेटिक जमा करके आपको देंगे, तो निश्चिंत रहो यार, मजा आ जाएगा आपको, टेंशन ही मत लो आप। बस एक ही चीज चाहिए आपसे, सिर्फ एक, जो मैं क्लास में पढ़ाऊं ढंग से आपको अच्छे से रिवाइज करना है। रिवीजन आप एक बार करो, दो बार करो, तीन बार करो, दस बार करो, आपको जितना समय मिल रहा है उतनी बार करो।
और होमवर्क करना है रेगुलरली। इसको आपने स्किप किया, बर्डन बढ़ता जाएगा, क्योंकि होमवर्क अभी तो शुरू हुआ है, अभी तो आपको बस धमाका दिमाग पे जोर ना पड़े इसलिए थर्ड चैप्टर के होमवर्क कम कम मिला था। आप आओ पांचवें चैप्टर पे, मिलते हैं आपसे, फिर देखना कितने क्वेश्चन मिलते हैं तुम्हारे को, तुम्हारी जान नहीं निकल जाएगी तो होमवर्क करते करते। फिर देखता हूँ मैं कैसे नहीं आते तुम्हारे नंबर, मैं भी देखता हूँ ना कैसे नहीं आते। अब तुम करो ही नहीं घर पे तो तुम्हारे को देखने जा नहीं रहे हम लोग कि तुम होमवर्क कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। ज़्यादा से ज़्यादा बात कर सकता हूँ मैं तुमसे, वो एक अलग मैटर है। लेकिन अगर ईमानदारी से तुम पढ़ रहे हो, होमवर्क कर रहे हो, तो फिर मतलब सौ नंबर एक छोटी बात है, सौ नंबर लाना एक छोटी बात है। क्या लेवल होगा वो आपको इमेजिन नहीं कर सकते आप अपने आप का लेवल। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, सौ नंबर लाना एक छोटी बात लगेगी तुम्हारे को, खुद को लगेगी सौ नंबर, ये क्या टारगेट हुआ, टारगेट तो अलग ही होना चाहिए, सौ नंबर के साथ चार एग्जाम और निकाल लूं, ये होना चाहिए टारगेट। तो आपको ऐसा लगेगा खुद को, मैं नहीं कह रहा, थोड़े टाइम बाद अगर आपने सब कुछ रेगुलरली कर लिया तो ठीक है। चलिए, तो <coughs> विनय यादव कह रहा है कि सर हिंदी मीडियम के बच्चों को जेई कम टीचर कम पढ़ाते हैं, मैं इंग्लिश मीडियम में जेई की मैथ्स पढ़ता हूँ, ऑसम टीचिंग है, इंग्लिश मीडियम के टीचर की सच में मैथ्स फील हो जाती है। बेटा हिंदी मीडियम में फील करवाएंगे आपको, चिंता ही मत करो। ये जो गैप है ना दुनिया में जो चल रहा है हिंदुस्तान में हिंदी और इंग्लिश मीडियम का, वो गैप खत्म कर देंगे अगले एक साल के अंदर अंदर। बस यही टारगेट है जीवन का हमारा यहाँ पर, और एक करके रहेंगे हम, कोई ताकत नहीं रोक सकती दुनिया की। चलिए, सो एनडीए का एग्जाम बायो वाले नहीं, बायो वालों के लिए नीट की तैयारी होगी और बायो की भी इसी तरह से होमवर्क बनेंगे, इसी तरह के क्वेश्चंस डिजाइन होंगे जो प्रीवियस ईयर्स पेपर्स में से होंगे, वो बायो वाले बच्चों के लिए होंगे। उससे अगर वो तैयारी करते हैं तो वो नीट वगैरह भी निकाल सकते हैं ईजिली। नीट बल्कि ईजी होता है जेई से। नीट और जेई में फ़र्क क्या है, जेई के क्वेश्चंस थोड़े से टफ होते हैं, नीट के क्वेश्चंस कंपैरेटिवली ईजी होते हैं, लेकिन नीट में स्पीड मैटर करती है बहुत ज़्यादा, जो फटाफट फटाफट क्वेश्चंस कर रहा है, क्योंकि नीट में क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, जेई में क्वेश्चन कम आते हैं क्योंकि टफ होते हैं। तो बात वही है एक तरीके से, बस ये है कि नीट के लिए बहुत ज़्यादा एनसीईआरटी से बहुत ज़्यादा अलग लेवल की तैयारी की जरूरत नहीं है, स्पीड फास्ट होनी चाहिए। जेई में या एनडीए में एक लेवल ऊपर तो जाना ही पड़ेगा आपको, हो सकता है दो लेवल जाना पड़े, तीन लेवल जाना पड़े, उसके लिए ही तैयारी करवा रहे हैं आपके होमवर्क से रिलेटेड। ठीक है बच्चों, तो मेरा टारगेट बस ये है कि आप लोग कोशिश ये करो कि मैक्सिमम मार्क्स लेके आओ। और एक चीज और सुन लो, अभी मार्च मार्च में आपकी क्लासेस कम ही चलेंगी क्योंकि सब बच्चों के पेपर नहीं हुए हैं, मजा नहीं आता ऐसे पढ़ाने में, फिर पेपर अगर पूरे नहीं होते हैं तो उन बच्चों के। आपकी अप्रैल से लगभग पाँच अप्रैल के आसपास से रेगुलर कर देंगे क्लासेस सारी सब्जेक्ट्स की, फिजिक्स की भी, केमिस्ट्री की भी, मैथमेटिक्स की भी, बायोलॉजी की भी। और अप्रैल के मिड से या एंड से इंग्लिश भी शुरू कर देंगे आप लोगों की, टेंशन मत लो आप बिल्कुल भी, है ना। मार्च मार्च थोड़ा शांति रखो, जितना आपको होमवर्क दिया जा रहा है उसको अच्छे से रिवाइज कर लो, ताकि वो चैप्टर तो आपको पूरे साल दोबारा नहीं देखना पड़े। सोचो कितना बड़ा एडवांटेज है, कम से कम पहला चैप्टर आपको एटलीस्ट एनसीईआरटी से तो पूरा करवा ही दिया है, एक पॉइंट चार छोड़ करके एक पॉइंट एक, एक पॉइंट दो, एक पॉइंट तीन तो कम से कम इतनी आनी चाहिए आप लोगों को, मैक्सिमम क्वेश्चन उसी से बनते हैं कि दोबारा नहीं देखना पड़े आपको। तीसरा चैप्टर तो ऐसा होना चाहिए विद होमवर्क दे दिया है वो तो, कि दोबारा नहीं देखना पड़े। चौथे चैप्टर भी शुरू हो गया है, चार पॉइंट एक, चार पॉइंट दो तो हो ही जाएगी, हो सकता है चार पॉइंट तीन भी हो जाए, उसके होमवर्क तो पहले ही डाल दिया है, आपने देखा हो तो होमवर्क डल चुका है चौथे प्रश्नावली का, आप देखना जा करके। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बस आप लगे रहो, तैयारी करते रहो यार, है ना। सिलेबस हम करवा देंगे, उसकी आप टेंशन मत लो, वो हमारी जिम्मेदारी है, ठीक है। <coughs> चलो <coughs> सो ठीक है बच्चों, आज मेरा बस यही मोटिव था कि मैं आप लोगों को ये फील करवा दूं कि मैट्रिक्स, सॉरी सारणिक क्या होता है, और टू बाई टू का सारणिक निकाल करके स्पेशली ये साबित कर दूं कि ये ही क्यों इंपॉर्टेंट है, ये चीज ही क्यों इंपॉर्टेंट है, इसी को सारणिक क्यों बोला, क्योंकि इससे बहुत सारी चीजें कनेक्ट हो रही हैं। एक तो चीज ये कनेक्ट हो रही है कि इसकी मदद लेकर के आप आ, समीकरणों को हल करने का माध्यम ढूंढ रहे हो कि निकलेगा कि नहीं निकलेगा इसका हल, इससे देख के डायरेक्ट बता दोगे आप। यही सारणिक होता है। अगर सारणिक जीरो हो गया तो भैया ये सॉल्व ही नहीं होंगी इक्वेशन। ये तीन पॉइंट चार में भी देखा था आपने, किसी किसी आव्यूह का इन्वर्स नहीं निकल रहा था, क्यों नहीं निकल रहा था, उसका सारणिक का मान जीरो आ रहा था। करके देखना, पता लगेगा आपको। मैंने बताया भी था आप लोगों को उस टाइम, उस टाइम फील नहीं हुआ होगा क्योंकि ये चैप्टर नहीं पढ़ रहे थे ना अपन, अब फील हो जाएगा वो आपको। और भी यूज होते हैं, केवल एक यूज बताया है तो मैंने, इक्वेशन सॉल्व करने वाला, दो इक्वेशन दे रखी है, तीन इक्वेशन दे रखी है, उसको मैट्रिक्स या सारणिक की मदद से हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, तो एक यूज है। ऐसे पचास यूज होते हैं और उन पचास यूज में ये संख्या कॉमन रहती है, इसलिए इस संख्या की उपयोगिता इतनी ज्यादा है कि इसी को सारणिक नाम दे दिया, और इसी को हम लोग अब स्टडी करने वाले हैं अगले कुछ लेक्चर्स में, चौथे चैप्टर में। इजी है, कर लेंगे आप, आराम से कर लेंगे। मैं जान करके अभी स्लो स्पीड से आराम से चल रहा हूँ, थोड़ा सा कम कम पढ़ा रहा हूँ, आगे से एक एक घंटे की हो सकता है डेढ़ डेढ़ घंटे की भी हो, टेंशन मत लेना क्लासेस है ना, <laughs> वो मैं मेरे हिसाब से देखूंगा। <laughs> आ, उत्कर्ष क्या कह रहा है, सर मैं अभी को आया हूँ, मेरी बैटरी डिस्चार्ज हो गई थी। <laughs> बता दीजिए कि मैं अभी ट्वेल्थ में गया सर, मैं आपका संबंध और फलन वीडियोस देखते आ रहा हूँ सर, मैं अभी सर्दिक शुरू करूँ, सर्दिक शुरू करूँ, सार्दिक शुरू, क्या कह रहे हो भाई, समझ ही नहीं आ रहा, क्या लिख रहे हो, कुछ समझ नहीं आ रहा यार, बातें नहीं समझ में आ रही। सर मैं अभी सर्दिक शुरू करूँगा, क्या मतलब है सार्दिक, सार्दिक नहीं समझ में आ रहा भाई, बिल्कुल समझ नहीं आ रही यार, है ना। चलो जी, तो आप निश्चिंत रहें बच्चों, अरे सब हो जाएगा, फर्स्ट सेकंड सब क्लियर हो जाएगा आपका, चिंता क्यों करते हो यार। हर्षित वेलकम बेटा। तो आज की क्लास यही समाप्त कर रहे हैं। मैं नेक्स्ट वाली क्लास में अब आपको 4.1 प्रश्नावली कोशिश करूंगा पूरी समाप्त कर दूं, पूरी हो ही जाएगी, ज़्यादा कुछ है नहीं उसमें। तो 4.1 नेक्स्ट वाली में करेंगे। अभी आज के लिए बस आप फील लो डिटर्मिनेंट का, इतना ही करते हैं, नेक्स्ट क्लास में करेंगे बाकी, ठीक है बच्चों। Thank you so much. और मेरी ये आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप एक्चुअली अच्छे नंबर चाहते हैं, वाकई में चाहते हो कि यार एक अलग लेवल की आप तैयारी करो, तो एक्चुअली आप ये बैच ज्वाइन करो ट्वेल्थ क्लास का, और केवल MATHS का ही नहीं, मैं तो कहता हूँ कंबाइंड बैच ज्वाइन करो। आप लोग फील करोगे कि ऑफलाइन से आधी भी नहीं है फीस, उससे भी बहुत कम है, और चीज़ें बहुत ज़्यादा, आपको जेई लेवल तक की तैयारी यहाँ पर बैठे बिठाए हो जाएगी, एक्स्ट्रा दिमाग लगाना ही नहीं है। और मैं चाहता हूँ यार, मन से चाहता हूँ मैं कि आप जितने बच्चे जुड़े हुए हो ना, आपके आए 100 में से 100, तो एकदम जो खुशी मिलेगी ना, फट जाएगी खुशी से। हम यहाँ पे सारा बस ऑफिस ऑफिस के लोग अंदर से फट जाने हैं खुशी से, बड़ा मजा आएगा उसके बाद में यार, पार्टी करेंगे मस्त एकदम, असली पार्टी तब होगी। तो बस आप लोगों से यही उम्मीद है कि आप लोग घर पे अच्छे से पढ़ाई करेंगे, यहाँ की आप टेंशन ना लो, यहाँ हम पढ़ाएंगे पूरा, आप घर पे संभाल लो बस। चलिए, thank you so much, all the best, bye bye, see you.